इस कहानी के शुरुआत में हम mugli को देखते हैं। वो भेड़ियों के जैसा भाग रहा होता है, क्योंकि बगीरा उसे एक अच्छा भेड़िया बनाना चाहता है, इसलिए बगीरा mugli को भेड़ियों के जैसा भागना सिखा रहा है। लेकिन mugli इंसान है, इस वजह से वो उन भेड़ियों के जैसा भाग नहीं पा रहा था और वो पकड़ा जाता है। बगीरा उसे समझाता है, इस तरह तुम भागोगे तो तुम कभी भी एक अच्छा भेड़िया नहीं बन पाओगे। माना कि तुम इंसान हो, लेकिन तुम्हें कोशिश करना चाहिए। बरसों पहले बगीरा को mugli जंगल में मिला था। तब mugli बहुत ही छोटा था, उसे जिंदा रहने के लिए अपनों की जरूरत थी, इसलिए बगीरा उसे भेड़ियों को दे दिया था। रक्षा ने mugli को अपने बेटे के जैसा पाला पोसा। उसके बाकी के भी झुंड ने अपने झुंड में रहने दिया। उनके झुंड के मुखिया, उसका नाम अकेला, वो बहुत ही नेक दिल का है। अब हम देखते हैं बहुत जल्द ही गर्मी का सीजन आ जाता है। गर्मी के कारण सारे नदी सूख जाते, लेकिन अभी भी एक नदी में थोड़ा पानी बचा हुआ था। अब जंगल के सारे छोटे से बड़े जानवर उस नदी में पानी पीने के लिए आते हैं। इस जंगल के सभी जानवरों ने एक नियम बनाया था कि उस नदी में सारे जानवर एक साथ पानी पिएंगे और कोई भी एक दूसरे पर हमला नहीं करेगा। वहाँ पर mugli भी आता और वो अपना जुगाड़ लगाकर पानी पी रहा था। वहाँ के सारे जानवर उसे ही देख रहे थे। तभी वहाँ अकेला आता है और mugli से कहता है, भेड़िया कभी भी जुगाड़ नहीं लगाता है, तुम कभी भी जुगाड़ मत लगाना, मुझे पता है एक दिन तुम अच्छे भेड़िया बनोगे। तभी वहाँ शेर खान आता है तो mugli अकेला के पीछे जाकर छुप जाता है। शेर खान अकेला के पास आकर उससे कहता है, उस इंसानी बच्चे को मुझे दे दो, मैं उसे खाऊंगा। अकेला शेर खान से कहता है, mugli मेरा झुंड का हिस्सा है, इसलिए तुम उसे नहीं मार सकते। अब शेर खान उससे कहता है, अभी पानी की कमी है, इसलिए मैं नियम का पालन कर रहा हूँ। कुछ दिन बाद बारिश शुरू हो जाएगा और पानी का कमी खत्म हो जाएगा, उसके साथ नियम भी। तब मैं उस इंसानी बच्चे को खा जाऊंगा। ये बोलकर शेर खान वहाँ से चला जाता है। कुछ दिन बाद ही बारिश का सीजन आ जाता है और बारिश शुरू हो जाती है। अब सारे भेड़िए परेशान थे, वो फैसला नहीं कर पा रहे थे कि mugli को अपने साथ रखे या नहीं। अगर वो सब mugli को अपने साथ रखेंगे तो उन सब का भी जान को खतरा हो सकता है, क्योंकि शेर खान उन सभी को भी धमकी दिया था। mugli उन सभी का बात सुन रहा था। उन सभी को परेशान देखकर mugli उनके पास जाता है और उनसे कहता है, आप सभी को परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं खुद यहाँ से चला जाऊंगा। तभी वहाँ बगीरा आता और सभी से कहता है, मैं ही mugli को यहाँ लाया था और मैं ही यहाँ से ले जाऊंगा। वो mugli को वहाँ से लेकर चला जाता है। mugli बगीरा से पूछता है, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? बगीरा उसे बताता है, मैं तुम्हें इंसान के बस्ती में ले जा रहा हूँ। ये दोनों लगातार आगे की ओर बढ़ रहे होते हैं। तभी बगीरा को किसी का आने का एहसास होता है। वो mugli से कहता है, तुम उत्तर के तरफ भाग कर जाओ। तभी शेर खान बगीरा के ऊपर हमला कर देता है। mugli उसे देखकर वहाँ से भागने लगता है। बगीरा शेर खान को रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो शेर खान को ज्यादा देर तक रोक नहीं पाता है। अब शेर खान mugli का पीछा करने लगता है तो mugli एक जंगली भैंसे के ऊपर चढ़कर वहां से भाग जाता है, जिससे शेर खान गुस्से में आग बबूला हो जाता है और फिर वो अकेला के पास जाता है और उससे कहता है, मैंने तुम्हें mugli को मेरे हवाले करने के लिए कहा था, लेकिन तुमने तो उसे जंगल से ही निकाल दिया।
अब।
तभी शेर खान अकेला को मारकर पहाड़ से नीचे फेंक देता है। ये देखकर सारे भेड़िया डर जाते हैं क्योंकि अब शेर खान उनके इलाके पर कब्जा कर लिया था। वही mugli को दिखाया जाता है, वो अभी भी जंगली भैंसों के ऊपर सोया होता है। जब उसकी आंख खुलती है तो वो देखता है भैंसे पहाड़ के पतले रास्ते से होकर लगातार चलते जा रहा है। तभी वो देखता है मिट्टी का बहाव नीचे की तरफ गिर रहा है। mugli अपना जान बचाने के लिए पानी में कूद जाता है। पानी का बहाव बहुत ही ज्यादा था, इसलिए वो एक लकड़ी पर चढ़ जाता है। अब mugli बहुत ही घने जंगल में पहुंच गया है। mugli भूखा था, इसलिए वो एक पेड़ से फल तोड़कर खाने लगता है। तभी उसके पास कुछ छोटे छोटे जानवर आकर उसका फल लेकर भाग जाता है। mugli उसका पीछा करता है, लेकिन वो उन जानवरों को पकड़ नहीं पाता है। अब mugli इन घने जंगलों में खो चुका है, वो यहाँ से निकलने का रास्ता भूल गया है। तभी उसके पास एक बड़ा सा एनाकोंडा आता है जिसका नाम का है। का उसको अपने आंखों की मदद से दिखाता है। वैसे तो इंसान जंगलों से दूर अपने बस्ती में रहते हैं, लेकिन कभी-कभी वो सफर करता है और वो अपना सुरक्षा करने के लिए आग जलाता है, जिसे जंगल में जानवर उसे रक्त फूल कहते हैं। एक रात एक मुसाफिर अपने बच्चे का हिफाजत कर रहा था, तभी शेर खान उसके ऊपर हमला करके उसका जान ले लेता है, लेकिन रक्त फूल ने उसका चेहरा जला दिया। वो इतना तेज भागा कि वो इंसानी बच्चे को देख ही नहीं पाया। वो बच्चा और कोई नहीं mugli ही था। उस रात mugli को बगीरा मिला। का ये सब बताकर mugli को अपने बस में कर ली थी और उसे खाने ही वाली थी कि तभी वहाँ एक भालू आकर उसे बचा लेता है। उसका नाम बल्लू है। बल्लू अपने साथ mugli को अपने गुफा में ले जाता है। अब बल्लू mugli से कहता है, मैंने तुम्हारी जान बचाई है, तेरे पे एहसान है मेरा और तुम्हें एहसान चुकाना होगा। जिसके बाद बल्लू mugli को एक पहाड़ के पास ले जाता है और mugli से कहता है, तुम्हें ऊपर चढ़कर मधुमक्खी का छाता तोड़ना होगा और फिर हम दोनों का हिसाब बराबर हो जाएगा। mugli मान जाता है, जिसके बाद वो अपना जुगाड़ लगाता है और उसकी मदद से वहां पहुंच जाता है जहां बहुत सारा शहद है। वो बल्लू के लिए बहुत सारा शहद तोड़ता है। अब mugli बल्लू से कहता है, हम दोनों का हिसाब बराबर हो गया, मैं इंसानों के बस्ती में जा रहा हूँ क्योंकि मेरे पीछे एक बाघ पड़ा हुआ है। बल्लू उसे कहता है, तुम मेरे साथ ही रहो, मैं तुम्हारा रक्षा करूंगा। लेकिन mugli इनकार कर देता है क्योंकि बगीरा उसे यहाँ रहने से मना किया था, इसलिए mugli इंसान के बस्ती में जाना चाहता है। जिसके बाद बल्लू खुद mugli को वहाँ ले जाता है जहाँ से इंसानों की बस्ती को देख सके। बल्लू mugli से पूछता है, तुम वहाँ जाना क्यों चाहते हो? mugli उसे बताता है, बगीरा ने कहा है मुझे अपनों की जरूरत है और मैं वहीं सुरक्षित रहूंगा। तो बल्लू उससे कहता है, तुम यहीं पर अपना बस्ती बसा सकते हो।
और हम साथ मिलकर सर्दियों से पहले बहुत सारा शहद इकट्ठा कर लेंगे। अगर जब तुम्हें मजा ना आए तो तुम इंसानों के बस्ती में चले जाना। ये सुनकर mugli मान जाता है। अगले दिन mugli बल्लू के लिए फिर से बहुत सारा शहद तोड़ता है। जब वो दोनों पानी में मस्ती कर रहे होते हैं तभी वहाँ बगीरा आता है। mugli बगीरा को देखकर बहुत खुशी हो जाता है, जिसके बाद mugli बगीरा को गुफा में ले जाता है और उसे शहद दिखाता है। मगर बगीरा उस पर गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है, क्या तुम अकेला से कुछ भी नहीं सीखे, जंगल में नहीं चलेगा ये तुम्हारा जुगाड़। यही सब करना है तो तुम इंसानों के बस्ती में जाकर करो, कल ही हम इंसानों के बस्ती के तरफ निकल जाएंगे। रात को जब वो सब सो रहे होते तभी mugli को हाथियों की आवाज आती है और जब वो हाथियों के पास जाता है तो देखता है एक हाथी का बच्चा गड्ढे में गिरा हुआ है। mugli वहां से भागकर रस्सी लाता है और उस रस्सी की मदद से उस हाथी के बच्चे को गड्ढे से बाहर निकाल देता है। उसे बल्लू और बगीरा देख रहे होते हैं, जिससे उन दोनों को बहुत खुशी होती है। अब बगीरा बल्लू को बताता है शेर खान अकेला को मार दिया है, mugli को बचाने का एक ही रास्ता है, वो इंसानों के बस्ती में चला जाए। बगीरा उसे mugli को समझाने के लिए कहता है। अब बल्लू mugli के पास जाता है और उससे कहता है तुम और बगीरा यहाँ से चले जाओ, अब मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। ये सुनकर mugli बहुत दुखी हो गया था। वो वहाँ से भागकर एक पेड़ पर जाकर बैठ जाता है। तभी वहाँ बहुत सारा बंदर आता है और उसे वहाँ से उठाकर ले जाता है। बल्लू और बगीरा उसका पीछा करते हैं, लेकिन उसे कोई फायदा नहीं होता है, क्योंकि वो बंदर mugli को पहाड़ के ऊपर एक पुराने किले में ले जाता है। वहाँ पर इन बंदरों के राजा जिसका नाम लुई है वो बहुत ही बड़ा है। वो mugli से कहता है तुम इंसान के बच्चे हो, तुम्हें रक्त फूल यानी कि आग तुम्हें बुलाने आता होगा, तुम मुझे रक्त फूल वो ला कर दो, मैं बदले में तुम्हें शेर खान से बचा लूंगा। mugli उससे कहता है मुझे मना किया गया रक्त फूल के सामने जाने से, और मुझे पता भी नहीं है कि रक्त फूल कहाँ है। तभी वहाँ बल्लू आ जाता और वो लुई को अपने बातों में उलझाने लगता है। वहाँ बगीरा भी था। बगीरा mugli को इशारा करता है वहाँ से भागने के लिए। mugli वहाँ से बगीरा के साथ भागने लगता है, लेकिन एक बंदर उसे देख लेता है और अब लुई भी mugli का पीछा करता है। यहाँ बल्लू और बगीरा बंदरों के साथ लड़ रहे होते हैं। अब लुई mugli को बताता है तुम्हारे वजह से शेर खान अकेला को मार दिया है, तुम्हारे दोस्तों ने ये तुम्हें नहीं बताया होगा, ये बात पूरे जंगल के जानवरों को पता है। ये सुनकर mugli बहुत दुखी हो जाता है और वो यहाँ से भागकर अपने झुंड यानी कि भेड़ियों के पास जाने लगता है। लुई mugli को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन किला अब टूटने लगता है। mugli किसी तरह वहाँ से निकल जाता है, मगर लुई उसमें दब जाता है। अब mugli उन दोनों से पूछता है क्या ये सच है कि अकेला मर चुका है? तुम दोनों को ये मालूम था पर किसी ने इस बारे में मुझे नहीं बताया और अब मैं चुप नहीं बैठने वाला हूँ। mugli वहाँ से भागकर इंसानों के बस्ती में आ जाता है। वहाँ पर वो देखता आग जल रहा है। वो वहाँ से एक आग का मसाल लेकर जंगलों में जाने लगता है अपने झुंड के पास, लेकिन मसाल की चिंगारी रास्ते में सूखे पत्ते पर गिर जाती है, जिसके कारण जंगल में आग लगना शुरू हो जाता है। अब जंगल के सारे जानवर आग को देखकर नदी के तरफ भागने लगते हैं, क्योंकि जानवर आग से डरते हैं। सारे जानवर नदी के किनारे इकट्ठा हो जाते हैं। तभी वहाँ mugli आ जाता है। वहाँ शेर खान भी होता है। शेर खान सभी जानवरों से कहता है, इंसानी बच्चा अपना इंसानी औकात दिखा दिया। ये सुनकर mugli मसाल को नदी में फेंक देता है, लेकिन शेर खान का ये चाल था। अब शेर खान mugli को मारने के लिए आगे बढ़ने लगता है, लेकिन सारे जानवर mugli की मदद करने के लिए एक हो जाते हैं। बल्लू शेर खान के ऊपर हमला करता है और सारे भेड़िए भी उसके ऊपर हमला करने के लिए दौड़ते हैं। mugli भी उनके साथ दौड़ता है, मगर बगीरा उसे रोक देता है और उससे कहता है, तुम इंसान हो, तुम इंसान के तरह लड़ो। अब mugli जलते हुए जंगलों के तरफ भागता है। शेर खान उसे भागते हुए देख लेता और उसका पीछा करने लगता है। बगीरा उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो बगीरा को घायल करके mugli के पास जाने लगता है। अब mugli को दिखाते हैं, वो एक सूखे हुए पेड़ पर चढ़कर उसका डहनी तोड़कर रस्सी बना लेता है और उस रस्सी को पेड़ में बांधकर नीचे झुला देता है। फिर वो उस पेड़ के अंदर जाकर छुप जाता है, लेकिन तभी शेर खान वहां आकर mugli को अपने पंजे से मारकर घायल कर देता है। अब mugli उसमें से निकलकर एक पतले डाल पर जाकर खड़ा हो जाता है। उसके पीछे शेर खान भी उस डाल पर आ गया था। शेर खान mugli के ऊपर छलांग लगाता है, लेकिन mugli कूदकर उस रस्सी को पकड़ लेता है, पर शेर खान आग में गिर जाता और वो मारा जाता है। यहाँ जंगल के सारे जानवर mugli के लिए परेशान हो रहे होते हैं। उन्हें लग रहा होता है कि शेर खान mugli को मार दिया है। तभी वहाँ mugli हाथी पर बैठकर आता है। mugli को जिंदा देखकर सारे जानवर बहुत खुशी हो जाते हैं, जिसके बाद सारे हाथी मिलकर उस बहते हुए नदी को मोड़ देते हैं, जिससे पानी जंगल के तरफ जाने लगता है और जंगल का आग बुझ जाता है। अब जंगल के सारे जानवरों को mugli के ऊपर नाज हो गया है। अब रक्षा भेड़ियों का मुखिया बन गई है। अब बल्लू, बगीरा और mugli एक साथ रहने लगे हैं। इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है।